फ्रेंड्स, divisibility test के फिफ्थ पार्ट में आपका स्वागत है। अगर दोस्तों अभी तक आपने divisibility test की पार्ट वन, टू, थ्री, फोर नहीं देखी है तो वो वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको ऐसे नंबर की divisibility सिखाऊंगा जिसकी divisibility दूसरे नंबर्स पर डिपेंडेंट है। मतलब आज के वीडियो में हम लोग किसी नंबर की divisibility किसी दूसरे नंबर की प्रॉपर्टी के साथ चेक करेंगे। मतलब आज के वीडियो हम लोग किसी नंबर की divisibility किसी दूसरे नंबर की प्रॉपर्टी के साथ चेक करेंगे। जी हाँ दोस्तों, आप सही सुन रहे हो। आज हम लोग ऐसे नंबर की divisibility check करेंगे जिसकी divisibility दूसरे नंबर्स पर डिपेंडेंट है। तो दोस्तों, मेरा नाम सुधींद्र है और आप देख रहे हो आपका favourite channel playerofnumbers। तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं divisibility बाय 24। और अभी हम लोग दोस्तों 24 की divisibility check करेंगे। उसके लिए दोस्तों प्रॉपर्टी क्या है, कंडीशंस क्या है। A given number is divisible by 24 if it is divisible by 3 and 8। मतलब क्या है दोस्तों कहने का, अगर कोई भी नंबर दिया है और वो नंबर की divisibility मुझे 24 से चेक करनी है तो मैं क्या चेक करूंगा, मैं चेक करूंगा कि जो नंबर दिया दोस्तों वो 3 से डिवाइड हो रहा है एंड ऑल्सो अगर 8 से डिवाइड हो रहा है तो वो नंबर क्या हो जाएगा दोस्तों, 24 से डिवाइड हो जाएगा। मतलब अगर मैं किसी भी नंबर की divisibility 24 से चेक कर रहा हूं दोस्तों, मैं क्या देखूंगा, मैं देखूंगा कि वो जो नंबर दिया है वो 3 एंड 8 दोनों से डिवाइड हो रहा है क्या। अगर वो दोस्तों 3 एंड 8 दोनों से डिवाइड हो जाएगा तो वो नंबर 24 से डिवाइड हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों हम लोग एग्जांपल के साथ इसको और डिटेल में समझते हैं। यहाँ पे दोस्तों मैंने एक एग्जांपल लिया है 116789352। अगर ये नंबर दोस्तों 3 एंड 8 से डिवाइड होगा तो ये नंबर 24 से भी डिवाइड हो जाएगा। यही कंडीशन है दोस्तों। तो पहले मैं क्या करूंगा, पहले मैं चेक करूंगा कि ये जो नंबर दिया है दोस्तों ये 3 से डिवाइड हो रहा है क्या। अगर ये 3 से डिवाइड होता है दोस्तों तो मैं उसके बाद 8 से भी चेक करूंगा। तो चलिए दोस्तों हम लोग 3 से चेक करते हैं। 6 plus two eight plus seven fifteen, fifteen plus eight twenty three, twenty three plus nine thirty two, thirty two plus three thirty five, thirty five plus five forty, forty plus two क्या हो रहा है दोस्तों, 42 हो रहा है। मतलब मुझे ये सारे डिजिट्स का सम क्या मिल रहा है, 42 मिल रहा है। अब मैं क्या करूंगा दोस्तों, मैं डिवाइड करके देखूंगा कि ये जो 42 है ये 3 से डिवाइड हो रहा है क्या। अगर ये नंबर 3 से डिवाइड हो गया दोस्तों तो ये पूरा नंबर क्या हो जाएगा, 3 से डिवाइड हो जाएगा। यही 3 की divisibility का कंडीशन है। तो मैं 3 से इसको डिवाइड करता हूँ। 3 वन जा 3 हो जाएगा दोस्तों, 1 कैरी आ गया, 12 हो गया। 3 फोर जा क्या हो रहा है दोस्तों, 12 हो रहा है। मतलब ये जो नंबर है ये क्या हो रहा है, 3 से डिवाइड हो रहा है। तो ये बड़ा वाला जो नंबर है दोस्तों ये भी क्या होगा, 3 से डिवाइड होगा। अब मैं क्या करूंगा दोस्तों, अब मैं चेक करूंगा कि ये जो नंबर है दोस्तों ये 8 से भी डिवाइड हो रहा है क्या। अगर दोस्तों ये नंबर 8 से डिवाइड हो गया तो ये 24 से डिवाइड हो जाएगा। तो 8 की divisibility का कंडीशन क्या है दोस्तों, जो उसका लास्ट 3 डिजिट है, मतलब राइट हैंड साइड से जो unit place, tenth place and hundred place वाला डिजिट है, जो नंबर्स फॉर्म हो रहे हैं दोस्तों वो अगर 8 से डिवाइड होते हैं तो बड़ा वाला जो नंबर है वो भी क्या होगा, 8 से डिवाइड हो जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों राइट हैंड साइड से 3 डिजिट वाला नंबर कौन सा है, 352 है। तो मैं चेक करूंगा कि ये जो 352 है ये 8 से डिवाइड हो रहा है क्या। तो अगर मैं इसको 8 से डिवाइड करूंगा दोस्तों तो ये हो जाएगा 8 वन जा 8, 8 फोर जा क्या होगा दोस्तों, 32 होगा। 3 कैरी आया दोस्तों, ये भी क्या हो गया, 32 हो गया। 8 फोर जा अगेन क्या हो रहा है दोस्तों, 32 हो रहा है। मतलब जो 352 है दोस्तों वो 8 से डिवाइड हो रहा है। तो ये जो बड़ा वाला नंबर है दोस्तों ये भी क्या होगा, 8 से डिवाइड हो जाएगा। तो दोस्तों मुझे यहाँ पे रिजल्ट क्या मिला, मुझे यहाँ पे रिजल्ट ये मिल रहा है कि ये जो नंबर है ये 3 से भी डिवाइड हो रहा है एंड ऑल्सो 8 से भी हो रहा है। तो ये नंबर भी क्या होगा दोस्तों, ये नंबर भी 24 से डिवाइड होगा, क्योंकि 24 की divisibility का यही कंडीशन है। वो नंबर क्या होना चाहिए, 3 एंड 8 से डिवाइड होना चाहिए। चलिए दोस्तों अब हम लोग 40 की divisibility चेक करते हैं।
Divisibility by 40, A given number is divisible by 40 if it is divisible by 5 and 8। क्या कंडीशन दिया है दोस्तों, क्या प्रॉपर्टी दिया है यहाँ पे? यहाँ पे प्रॉपर्टी दिया हुआ है a given number is divisible by 40 if it is divisible by 5 and 8। मतलब क्या है दोस्तों, अगर कोई भी नंबर दिया है और उसकी divisibility मुझे क्या करनी है, 40 से चेक करनी है, तो मैं क्या देखूंगा, मैं देखूंगा कि वो जो नंबर दिया दोस्तों वो 5 एंड 8 दोनों से डिवाइड हो रहा है क्या। अगर वो नंबर 5 एंड 8 दोनों से डिवाइड हो गया दोस्तों तो नंबर क्या हो जाएगा, 40 से भी डिवाइड हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों हम लोग चेक करते हैं कि यहाँ पे जो एग्जांपल दिया है 4800, ये क्या हो रहा है, 5 एंड 8 दोनों से डिवाइड हो रहा है क्या। तो दोस्तों मैं पहले क्या चेक करूंगा, पहले मैं चेक करूंगा कि ये जो नंबर दिया है ये 5 से डिवाइड हो रहा है क्या। 5 से divisibility के लिए कंडीशन क्या है दोस्तों, यूनिट प्लेस वाला डिजिट 0 एंड 5 में से कोई एक नंबर होना चाहिए। यहाँ पे क्या दिया है, 0 दिया है, मतलब ये जो नंबर है दोस्तों ये 5 से डिवाइड हो जाएगा। अब मैं क्या चेक करूंगा दोस्तों, अब मैं चेक करूंगा कि ये नंबर जो है 8 से डिवाइड हो रहा है क्या। 8 की divisibility का कंडीशन क्या है दोस्तों, उसका जो लास्ट 3 डिजिट है वो क्या होना चाहिए, 8 से डिवाइड होना चाहिए। लास्ट 3 डिजिट क्या है दोस्तों, यहाँ पे 800 है। अब मैं चेक करूंगा कि जो ये 800 है ये 8 से डिवाइड हो रहा है क्या। तो अगर मैं दोस्तों इसको डिवाइड करूंगा तो मुझे मिल जाएगा 100। ये जो नंबर है दोस्तों 800, ये 8 से क्या हो रहा है, डिवाइड हो रहा है। मतलब दोस्तों मुझे रिजल्ट में क्या मिल रहा है, मुझे रिजल्ट में ये मिल रहा है कि जो ये 4800 नंबर है दोस्तों ये 5 से भी डिवाइड हो रहा है एंड ऑल्सो 8 से भी हो रहा है। तो इससे दोस्तों मुझे क्या कंक्लूजन मिलेगा, क्या निष्कर्ष मिलेगा, मुझे ये रिजल्ट मिलेगा दोस्तों कि ये जो नंबर है ये 40 से भी क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा। क्यों, क्यों दोस्तों, क्योंकि ये नंबर दोस्तों 5 एंड 8 दोनों से डिवाइड हो रहा है। चलिए दोस्तों अब हम लोग 80 की divisibility check करते हैं। Divisibility बाय 80, इसकी प्रॉपर्टी क्या है दोस्तों, इसकी प्रॉपर्टी ये है कि a given number is divisible by 80 if it is divisible by both 5 and 16। मतलब क्या है दोस्तों, अगर किसी भी नंबर की divisibility मुझे 80 से चेक करनी है तो मैं क्या देखूंगा, मैं देखूंगा कि वो जो नंबर दिया है दोस्तों वो 5 एंड 16 दोनों से डिवाइड हो रहा है क्या। अगर दोस्तों वो नंबर 5 एंड 16 दोनों से डिवाइड हो गया तो वो नंबर क्या हो जाएगा, 80 से भी डिवाइड हो जाएगा। चलिए दोस्तों एग्जांपल के साथ इसको और डिटेल में समझ लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों मैंने एक नंबर लिया 960, मुझे चेक करनी है कि ये जो नंबर दिया दोस्तों ये 5 एंड 16 दोनों से डिवाइड हो रहा है क्या। अगर दोस्तों ये नंबर 5 एंड 16 दोनों से डिवाइड हो गया तो ये जो नंबर है दोस्तों ये क्या हो जाएगा, 80 से भी डिवाइड हो जाएगा। तो मैं पहले चेक करूंगा कि ये नंबर 5 से डिवाइड हो रहा है क्या। तो 5 से divisibility के लिए कंडीशन क्या है दोस्तों, जो उसका यूनिट प्लेस वाला डिजिट है वो 0 एंड 5 में से कोई एक नंबर होना चाहिए। तो यहाँ पे क्या दिया है दोस्तों, यहाँ पे 0 दिया है, मतलब ये जो नंबर है दोस्तों ये क्या हो रहा है, 5 से डिवाइड हो रहा है। अब दोस्तों मुझे क्या चेक करना है, अब मुझे चेक करना है कि ये जो नंबर दिया है ये 16 से डिवाइड हो रहा है क्या। अगर दोस्तों ये नंबर 16 से डिवाइड हो गया तो ये 5 से पहले ही डिविजिबल है, तो ये नंबर 80 से भी डिवाइड हो जाएगा। तो मैं दोस्तों अभी क्या करूंगा, 960 को 16 से डिवाइड करके देखूंगा। 16 6 से क्या होता है दोस्तों, 96 होता है। मतलब अगर मैं 16 को 60 टाइम्स मल्टीप्लाई करूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, 960 मिलेगा। मतलब क्या है दोस्तों, जो 960 है वो क्या हो रहा है, 16 से डिवाइड हो रहा है। मतलब दोस्तों ये जो 960 ये 5 एंड 16 दोनों से डिवाइड हो रहा है, मतलब ये नंबर क्या हो जाएगा दोस्तों, 80 से भी डिवाइड हो जाएगा। ऐसे ही दोस्तों आप किसी भी नंबर की divisibility चेक कर सकते हो। उसके लिए आप क्या कर सकते हो दोस्तों, आपको खुद नंबर लेना है, खुद प्रॉपर्टीज अप्लाई करनी है, खुद नंबर्स की divisibility चेक करनी है। और दोस्तों अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में किसी भी तरह का डाउट हो तो मैंने अपने इंस्टाग्राम पेज और फेसबुक पेज की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप हमसे वहां पर भी जुड़ के डाउट पूछ सकते हो। दोस्तों हर वीडियो की तरह इस वीडियो के भी लास्ट में मैं आपको कुछ क्वेश्चन दूंगा सॉल्व करने के लिए, और क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे दिया हुआ है। आपको क्या करना है दोस्तों, ये जो नंबर आपकी स्क्रीन पे दिया हुआ है, आपको क्या करना है, इसकी divisibility check करनी है और कमेंट करके बताना है कि ये नंबर किससे डिविजिबल होगा। आशा करता हूं दोस्तों आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो मोटिवेट करने के लिए एक लाइक जरूर करें और अपने फ्रेंड जिनको इस वीडियो से हेल्प हो सकती है उनको शेयर करें। साथ ही दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों ट्रिक्स के ऊपर ऐसे मैंने बहुत सारी वीडियो बना रखी है, वो सारी वीडियो आपको प्लेलिस्ट सेक्शन में या उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और मैथ्स को प्रैक्टिस करते रहिए। जय हिंद।